बिल्डिंग मेटेरियल में स्टोन हमने डिसकर्स कर लिया है आज ब्रिक्स को डिसकर्स करते हैं तो ब्रिक्स का यूज तो आप सबको पता है कहीं भी दिवाल जोड़नी हो दिवाल बनानी हो उसमें ब्रिक्स का उप्योग होता है जो स्ट्रीट होती है उसमें भी पेमेंट यहां सकता है तो वहां पर भी सकाव होता है अब को ब्रिक्स में कि चीज़ें किन चीज़ों को मिलकर बनता है तो ब्रिक्स की जो मेटी होती है उसमें alumina और silika यह main contain होता है तो जो alumina है वो 20 से 30% होता है और silika है वो 50 से 60% होता है तो kolumula के 87% तो alumina और silika हो गया अब इसके सिवाय भी कुछ चीज़े उसमें होती है जैसे कि lime है, magnesium है, potassium है, iron oxide है तो magnesium है तो यह सब चीज़े bricks में होती है तो आपको main content है कि main है alumina और silika alumina लगबग 25% और silika लगबग 50-60% तो आप यह द्यान रखेंगे lime, magnesium, potassium, iron oxide यह सब चीज़े भी उसमें होती है जो बागी का 30% बचा उसमें अब देखिए जो इसका content है मतलब जिनको मिलाकर जो bricks की जो clay बनी हुई है यदि उसमें इन चीज़ों की कोई चीज बढ़ जाती है कम हो जाती है तो उससे क्या फर्क पड़ता है मान लेजिए कि आपका alumina वह ज्यादा हो गया तो alumina ज्यादा होने की वज़े से वह clay में bricks की जो clay है जिस मिटी से brick बनाई जा रही है उसमें यदि alumina ज्यादा है तो आप जब उस brick को सुखाएंगे तो क्या होगा उसमें क्रेप डेवलोप होगा व्रेप होगा व्रेप क्यानि ऐसे एट थोड़ी ऐसे मुड़ी होई आपको लगेगी यदि उस clay में आपको और तो इसके बाद है कि यदि उसमें ज्यादा हो जाए तो क्या होगा तो लाइम ज्यादा होगा उसके वजह से जब आप इट को बर्न करते हैं यानि कि जब जलाते हैं उसे पक्का बक्की निट बनाने के लिए तो वह मेल्ट हो जाएगी मेहलट यानि इसकी जो साइज रहेगी उस्साइज से मढले पतला हो गया बढ़ गई बेंड के ब्रीकर समें अन्iden है उसमें एक सॉंट है तो उसकी वजह से क्या होगा कि वह ही में जो मोईस्चर होता वह उस चीज को एबजोब कर लेगा शुख लेंकि वůज़े से जर इसकी वजह करें के तो उसके ऊपर तो ने देखने को मिलेंगे प्रिकिस के उपर और जिए चीज होती जो जिए Neos से मूस्चर को सोख लेना पिर उस पर सुखाते समय उसपे पावडर 2012 इसको कहते हैं तो कि यदी इसके अल्कालाइं जो धी है उसके जग आгрे क्ले में तो हो सकता है ब्रिक की मेनु पेक्चुरिंग bargain की बारे में बात करेंगे इसमें हम टोटल चाहे में इसको दिवार किया है पहला है की जो फिरिक का दो कुल्प करने दूसरे स्टेप में मृढं करेंगे यानी मिटी से को बनाएंगे गिस अबूब को सुखा शुकाने के बाद यो जलाएंगे तो इसमें यह द्यान लोगार दो बनाना नि स्वेटी मित्टी लेने जाना पड़ता है उसकी क्लीनिंग करने पड़ती है क्लीनिंग यानि कि आप पहले आपकी जमिन को पुरा साफ करेंगे साफ करने के पाद एका दिन उसे छोड़ देंगे दूसरे दिन वापर थोड़ा उपर उपर से खटा कोदेंगे खटा कोदने के पास बाद उसे दो तीन दिन तक या दो एका धपते तक उसे सुखने के लिए छोड़ देंगे उस चीज को हम वेधरिंग बोलते हैं देके वेधरिंग सब्द कहीं और सुनाओगा आपने लेकिन ब्रिक की जो प्रिपरेशन ओब ब्रिक क्ले होता है मतलब उसके मिट्टी बनाते हैं तब भी हमें वेधरिंग सब्द का उप्योग करना है जो खटा कोद कर कूछ टान के लिए छोड़ दिया जाता है उसे वेधरिंग का जाता है अब आपको एक चीज और दियान रखना है कि आप यदि देड़ से डाई 1.5 से 2.5 याने कि 2 मिटर क्यूब के आसपास यदि आप मिट्टी निकालते हैं तो आपको एक हजार ब्रिक की मिट्टी मिल जाएगी इसके बाद है अभी आपको कहा हो जाएगा आपको जैसे अंदाज लागाना है कि 5000 ब्रिक्स बनानी है मु उसे टेम्परिंग करते हैं तेम्परिंग करने के भाद ऐसे प्लिंग में ढाल कर यानी beğक्ली स्थम особенно का जाता है और यह जब पानी दूसरे मिनरा लाइं या जो थोड़ा थी अधे उसको हम तो आप इसे दो तरीके कर सकते हैं हैं और मसीन मौल्डिंग में अपने देखा हुगा एक नाचा होता है बोक्स जैसे राता है उसके अंदर आपको मिट्टी को पुरा बना रहता है उपर से लेवल करके उसे एसे उल्टा रखके उसको निकाल लेना रहता है तो इसको पर करते हैं करते हैं तो मशीन मोल्डिंग कर सकते हैं एक टाइम पे जादा बिक्स को डाचे में बहुत सारे मोल्ड एक सात रहते हैं तोड़ा जली-जली स्कूल किया सकता है प्लास्टिक मेघ्स का अध से बनाय участie बरेक्ष रहते हैं वह उन्की क्वालिटी उनका जो वराल प्रोक्रामचंप कांवiblok मसीण मेंड जो प्रिक राता रूसाय अच्छा राता है अब घुटी के बरीक लगता है आपका जो ब्रीक होता है मोल्डिंग करते समय से उल्टा रहता है उसे सुखाने के लिए एक दिन बाद दूसरे सीधा करना पड़ता है तो अब जहां पर इस ब्रीक को सुखाया जाता है बरनी की बात भी नहीं हो रही है तो सुखाने के लिए भी जमीन को आसपास की जमीन से थोड़ा हुचा रखा जाता है तो उस जमीन को हेक्स काते हैं आपको यह कहीं कहा दें कि हैक्स क्या होता है तो राइस्ट ग्राउंड फोर ड्राइंग अच्छे से नहीं होती है तो इसमें क्रेक और डिस्टोर्शन पैदा हो सकता है इसके बाद बर्निंग ब्रिक ब्रिक को अब जलाकर उसे पक्की इट बनाना है लाल लाल बनाना तो इसके दो तरीके आपके अब की जहां किये या किल में कीजिए कलेंप किसे बोलते हैं जो इतों को जैसे प्र गोबर लक्ली या कोई उसका लेर फिर एक बट्टा जैसा उसको पना जाता है उसे नीचे से आग लगाई जाती है तो यह क्लेम्प और किल तो देखाऊंगा आपने चिमनी रहती हैं उची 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 उसमें से दुआ निकलते रहता है पूरी चिमनी इन दोनों के आपको फोटो दिखाता हूं क्लेंप में आपको क्याद रखना है कि फर्स्ट क्लास जो ब्रीक होता यानि कि सबसे अच्छी कॉलिटी वाला ब्रीक लगबख 60 परसेंट आपको मिलेगा बाकी के 40 परसेंट जो आपके रहेंगे वह सेकेंड क्लास थर्ड क्लास में चले जाएंगे और उसी तरह यादि आप को 24 गंटे उसे बर्न करना पड़ता है और उसको करने के बाद लगबाग 12-13 दिन उसे मतलब दो हक्ते के आसपास उसे कूल होने के लिए छोड़ दिया जाता है यानि कि थंड़ा होने के लिए छोड़ दिया जाता है अब इसमें चीज़ आपको याद क्या रखना है कि जो टेंपरेचर होता है वह हजार से 1200 डिगरी सेल्सियस पर ब्रीक को जला जाता है तब जाकर हमें अच्छी ब्रीक मिलती है तो हमने इसमें चार चीज़ जाकि सबसे पहला क्ले का प्रिपेशन उसके बाद मॉल्डिंग ऑप ब्रीक यानि ब्रीक को मोल्ड करना उसके बाद ब लिखना हो वहां भी लिख सकते हैं यदि आप यह पॉइंट्स नोट डाउन करके रखते हैं तो और यदि आपको पूचे जाए तो भी आपको जवाब दे सकते हैं जैसे कि आप से पूचा जाए कि एक हजार ब्रेक बनाने के लिए लगबक कितना मिटर क्यूब मिटी चाह कितनी मिलती है तो 60 परसेंट किल में कितनी मिलती है तो 80-90 परसेंट क्या होता है जो राइजर ग्राउंड होता है उसे एक से दो दिन लगते हैं चोटी-चोटी चीजे आपको पूची जा सकती है में मिलाया जाता है उसे नीडिंग करते हैं एक है फर्स्ट क्लास ब्रिक दूसरा है सेकंड क्लास ब्रिक और तीसरा है तो इन चारो को थोड़ा डिटेल में देखते हैं चारो का नाम याद रखना ज्यादा जरूरी है प्रोपेटी में भी जो बहुत ही अच्छे तरीके से बंट ब्रीक होगा उसी को हम प्रस्ट क्लास ब्रीक करेंगे और जो burning process थी उसमें आपने देखा था कि 80-90% brick किल में यदि हम उसको जलाते हैं तो 80-90% brick हमें first class brick मिलती थी तो अच्छे से burn हुए brick को first class brick कहेंगे उसका जो brick का जो surface रहेगा एकदम smooth आपको मिलेगा और उसका जो shape रहेगा परफेक्ट rectangular रहेगा सारे उसके जो corner रहेंगे वह आपको perfect सीधे दिखेंगे उसके बाद है कि उसका जो color रहेगा वह uniform radius रहेगा देखिए थोड़ा सा radius से थोड़ा अलग हो उससे मतलब नहीं लेकिन uniform color होना चाहिए मतलब एक ही color का पूरा brick दिखना चाहिए तो first class brick में आएगा उसके बाद एक याद रखने वाली चीज है कि first class brick को यदि हम 24 गंटे तक पानी में डुबा कर रखते हैं तो अपने खूद के ड्राइवेट से 20 पर्सेंट से ज्यादा पानी वह नहीं सोखेगा अब इस चीज को हम कैसे समझते हैं देखिए मालेज यह एक ब्रीक है उसका वजन 5 किलो है ठीक है अब उसको हम 24 गंटे तक पानी में डुबा कर रखते हैं तो उसका वजन हुआ 6 किलो इसका मतलब हुआ कि एक किलो उसमें मतलब एक लीटर उसमें पानी एबजोब हो गया तो पांच किलो पे एक लीटर पानी एबजोब हो रहा है इसका मतलब जो क्रसिंग स्ट्रेंथ है वो 10 एमन पर मीटर स्क्वेर आपको मिलेगी तो यह भी आपको याद रखना है आप इसको 10.5 भी कर सकते हैं मतलब कहीं कहीं साड़े दस ग्यारा करते हैं सेकंड क्लास ब्रीक की तो ज्यादा कुछ डिसकस करने जैसा नहीं है अच्छे से जला नहीं है मतलब थोड़ा कम जला है यह उसकी सर्पेस थोड़ी सी राफ है और वो पानी का जो अब्जोब्शन है वो 24 और में 22 परसेंट यह वाटर अब्जोब करता है तो अपने द्राइव8 K comparison में तो उसे हम सेकंड क्लास में ले लेंगे उसके बाद है थर्ड क्लास ब्रिक तो यसको अंदर बंत 25 परसेंट तक आपको इसमें वाटर एब्जोप्शन मिल जाएगा यानि उसके ड्राइवेट से 25 परसेंट ज्यादा हो जाएगा अब बात करते हैं जहामा ब्रीक की तो जहामा ब्रीक होता है जो और बंट हो गया है आप देखिए यह अच्छे से जला है तो फर्स्ट क्लास फोड़ा कम जला सेकेंड यह उससे भी कम मतलब बाकी रा गया और मप्रीक क्या है और इसका जो घृत हो जाता है बुष स्टैग आपको कलर देखने को मिलेगा तह तो जामा ब्रीक के तोर पर उसको क्लास्ट करेंगे बात करते हैं, ब्रिक के साइज की, तो ब्रिक की साइज है, 19 x 9 x 9 cm, एस की स्टांडर्ड साइज है, ठीक है, यह कीस तरीके से आप इसको देख सकते हैं, कि मैं एक चोटा से या ब्रिक बनाता हूं, यह हो गया आपका ब्रिक, कि ठीक है तो इसमें आपकी यह वाली साइड नाइंटिन आपको मिल जाएगी और यह नाइन और यह भी नाइन सब सेंटिमेटर में तो आप इसको ब्रिक की साइज को इस तरीके से देख सकते हैं थोड़ा बड़ा बना के मैं आपको दिखा दू कि तो जैसे यह ब्रिक है आपका कि इसको 3D में तौड़ा बनाएंगे तो ये आपकी शाय ओगे 19 सेंटिमीटर ये नाइन सेंटिमीटर और ये वाली भी 2 सफेट्य में तो यह आपकी 1968 यह 4 सेंटिमीटर भी लिका रहता है तो ऐसरी सेंटिमीटर व्लाव्फ्सन भी आपको दों टिक करना पड़ेग है और एंड ब बो और त minority करना पड़ेगा है यदि हम स्पेसिफिक ग्रेविटी की बात करते हैं तो फर्स्ट क्लास की होती है उसके बाद है कि कोई आपसे पूछ लहीं कि भाई एक मीट्र क्यूब मेज़नरी वल करना है तो उसमें कितना लगेगा यह फांसो पचास नोजा आपको लगे. तो नियर अबावट मांद लेज है पां सो से शेसर के भी आपको जो भी ऑ talks disp टिक करना है तो यह 550 नोज ब्रिक एक मीटर क्यूब मेजनरी में आपको लगेगा अब कुछ स्पेसियल टाइप की जो ब्रिक्स रहती हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं तो स्पेसियल टाइप के ब्रिक स्पेसियल टाइप करते हैं उसके बाद पेविंग जैसे गली में जैसे गाओं में ब्रिक्स को नीचे जमीन पर लगा जाता है रोड के वहां पर तो उसको स्ट्रीट में लगा गया वह फिर स्टेबल यानि जहां पर गोड़े को रखा जाता है तो वहां भी स्टेबल में भी उसके बाद रऑन भी को ता रऑन ब्रिक्स का उज होगा यदि आपको कोई सर्कुलर बनाना है तो वहां पर, यूज हो जाएगा यहां पार्टिशन बनाना यानि कि कोई दिवाल भाया निया जो जस्ट दो चीजों को डिवाइड करती हो उसके कोई खास लोड ना आने वाला हो ताप अपने उपर असर ना होने दे जैसे कि Aco type पाता है बेजिख to improve और्रल होता है अनुंच परवेजिक में मेगनेस यह जाूर डॉलमाइट यह दो चैप के बडिख आते हैं और उपेजिकली आपको यह पांच नाम कम से कम्याद रखना एब यह is special टाब्रीक के नाम है ताकर आपको एसा न लगै की भई होलो टाइप का Bric तो आता इन यह या रेप्रेक्टिफ ब्रिक आता है रिप्रेक्टिफ ब्रिक आता है परियों रैप्रेक्टिफ ब्रिक होता है और राउंड ब्रिक होता है तो हमने टोटल से चार पार्ट में बिवाइड किया फ़र्स्ट क्लास सेकंड क्लास एड़ क्लास और जामा ब्रीक में आपको याद रखना है कि कि यह से भी ज्यादा यदि बंट हो गया है तो यह जाबा ब्रीक हो जाएगा और इसका डार्क ब्लू ब्लू इस टाइप आप इसको कलर इसको आपको देखने कमी लेगा और दूसरी चीज़ याद रखने है कि फर्स्ट क्लास ब्रीक में हमेशा 20% से कम यानि फर्स्ट क्लास चीज़े आपको याद रखनी है यह आपसे यह साइज पूछी जा सकती है 19-9-9 आपको एक मीटर क्यूब में कितना ब्रीक लाएगा वो पूछा जा सकता है स्पेसिपिक ग्रेविटी पूछी जा सकती है जो टू होती है और यह आपको पूछा जा सकता है फर्स्ट क्लास में कितने पर्सेंट से कम पानी अब्जोप्शन होना चाहिए दूसरी आप बस यह इसमें कुछ याद रखने वाली चीज़े यही है थैंक्यू जय ही